आज मैं फिल से एक मिठाई के रेसेपी लेके आई हूँ जो बहुत ही उनिक है इसे हम बीट रूट से बनाएंगे और इसे बनाने में हमने दूद घी या खोया का यूज नहीं किया है यह टेस्ट में बहुत इला जवाब लगता है तो चलि हम बिना टाइम वेस्ट के इस रे और सियर जरू किजेगा इस रेसेपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक ब्लेंडर जार लिया है और इसमें हम डालेंगे एक बीट रूट जिसे मैंने छिलका उतार के इस तरह से छोड़े-छोड़े टुकड़ों में काट लिया है इसे हम जार में डाल देते हैं और इ कि इस तरह से इसमें हमें ज्यादा पानी का यूज नहीं करना है अब चलते है अगले प्रोसेस पे गैस पे मैंने कड़ाई को गरम करने के लिए चड़ा दिया है इसमें हम बीट रूट का पेश्ट डाल देंगे और गैस का फ्लेम मिडियम रखें इसके साथ ही हम इसमें ड बूल चुकी है और अब हम इसमें डालेंगे हाप कप डेजिकेटिड कोकोनट पाउडर और इसके साथ ही हम डाल देंगे इसमें हाप कप मिल्क पाउडर जितना हम कोकोनट पाउडर लेंगे उतना ही हम मिल्क पाउडर लेंगे और इन दोनों को हम एक साथ इसमें मिक्स करे है और अब हम इसमें डालेंगे वन थर्ड छोटी चम्मच इलाइची पाउडर यह अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे कीप कर सकते हैं बर इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और हम बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे दो तीन मिनट इसी तरह से चलाते देंगे दो तिन मिनट चलाने के बाद देखे यह बहुत ही अच्छे से डो बन चुका है और साइट से पेन का किनारा भी छोड़ दिया है तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे देखे फ्रेंड्स हमारा जो मिठाई का डो है थोड़ा सा ठंडा हो चुका है अब हम इसे सेप देंगे तो हम थोड़ा सा हाथों पे घी लगाएंगे ताकि यहाथों पे चिपके नहीं और थोड़ा सा हाथों में पोर्सन उठाएंगे और इसे आप किसी भी सेप में बना स सकते हैं लड़्डू की तरह या पेड़े की तरह बट मैं यहां पर इसे सलेंडर का सेब दूंगे इस तरह से देखे और आप इसे इस तरह से भी सर्फ कर सकते हैं मैं यहां पर इसे डेजिकेटेड कोकुनट में रोल करूंगे ताकि यह और भी ज्यादा स्वादश्ट लगे देखे इस तरह से इसी तरह से हम सारी मिठाईयों को बना के तयार कर लेते हैं इसे हम एक प्लेट में रख देते हैं सारी बीट रूट की मिठाई को मैंने बना के तयार कर लिया है कुछ पे मैंने नारियल पाउडर से कोट किया है और कुछ पे मैंने सिल्वर लिप्स लगा है देखे फ्रेंड से बहुत ही ज़्यादा स्वाधिष्ट मारा मिठाई बनके तयार है और इसमें मैंने कोई भी फूट कलर यूज नहीं किया है बीट रूट के कारण से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आया है इस मिठाई को आप एक बार जरूर ट्राइ करें और इसे बच्चे बहुत ही पसंद करते हैं रेसेपी अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजे और इसे फ्रेंड और फैमिली मेंबर के साथ भी सेयर कीजिए ताकि वो भी इस रेसेपी को बना सके और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं किसी नेक्स रेसेपी के साथ तब तक लिए थैंक यू बाई